Hello friends, welcome to my channel. मैं प्रीति और आज मैं बनाने जा रही हूँ यूपी स्टाइल मटर का निमोना। और इसको आप मटर की कढ़ी भी कह सकते हैं, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और जल्दी बन भी जाती है और बहुत ही टेस्टी होती है खाने में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं निमोना, मटर का निमोना।
मटर की कढ़ी बनाने के लिए, जिसको यूपी में निमोना भी कहा जाता है, हमने ली है 500 ग्राम मटर। इसको हमने छील के अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम मिक्सी जार लेंगे और सबसे पहले डालेंगे हम इसमें हरी मटर। और अब इसमें डालेंगे हम लहसुन की कलियाँ, छः से सात लहसुन की कलियाँ हैं और चार हरी मिर्च। और उसके बाद हम इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इसको हम दरदरा पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इसको हमने इस तरह से दरदरा पीस लिया है। और उसके बाद हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई और गैस ऑन कर देंगे और इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म हो चुकी है और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, पर सरसों के तेल में निमोना बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसमें हम डाले हैं दो बड़े चम्मच सरसों के तेल और इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। तो तेल गर्म हो गया है और सबसे पहले इसमें हम डालेंगे, ये देखिए ये बड़ी है, चार बड़ी है, उड़द की दाल की बड़ी है, आप कोई भी बड़ी डाल सकते हैं। और इसको थोड़ा हम भून लेंगे और उसके बाद इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इससे कढ़ी का फ्लेवर अच्छा आता है और बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो फ्रेंड्स, बड़ी लाल हो गई है, भून चुकी है, अब इसको हम निकाल लेंगे। और अब इसमें डालेंगे हम हींग, एक पिंच हींग। और उसके बाद हम डालेंगे मटर, हरी मटर जो हमने ग्राइंड करके रखी थी। और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, मतलब कि अच्छे से भून लेंगे इसको हम।
ये जितना अच्छा हम भूनेंगे, जितना अच्छा इसको फ्राई करेंगे, उतनी ही अच्छी हमारी कढ़ी बनेगी, मटर की कढ़ी या निमोना भी कह सकते हैं। इसको लो फ्लेम पे हमें भूनना है। तो फ्रेंड्स, पाँच से सात मिनट हो गए हैं हमको इसे भूनते हुए। और ये देखिए, ये अच्छे से भुन भी गया है, थोड़ा कलर इसका चेंज हो गया है। और अब इसमें डालेंगे हम आलू। ये हमने चार मीडियम आकार के आलू लिए थे, इसको हमने धो के अच्छे से वॉश कर लिया है छीलने के बाद। अब इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम थोड़े थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हम डालेंगे हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबलस्पून गरम मसाला। ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा इसको भून लेंगे ताकि हमारे आलू भी इसके साथ अच्छे से भुन जाए मसालों के साथ। और इसीलिए हम दो मिनट मसालों को भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर, टमाटो प्यूरी। आप चाहे तो टमाटर छोटे टुकड़ों में काट के भी डाल सकते हैं। मैंने दो बड़े टमाटर लिए हैं और इसको मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे हम नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। मैंने इसमें डाले हैं वन एंड हाफ टेबल स्पून नमक। और बस दो मिनट तक इसको हम भूनेंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से पक जाएं और मिक्स हो जाएं। और इसमें हम ढक्कन लगा के बस दो मिनट तक पकने देंगे। तो दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे पानी। और मैंने इसमें डा, डाला है तकरीबन दो गिलास पानी, दो बड़े गिलास पानी है।
और फ्रेंड्स, इसमें अच्छा से बॉयल आने देंगे। बॉयल आने के बाद इसको हम मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे ताकि आलू पक जाएँ। जब आलू हमारे गल जाए तब समझिए हमारी, हमारा निमोना हो गया है। उसके बाद हम गैस ऑफ़ कर देंगे। पानी डालने के बाद हम इसमें लास्ट में डालेंगे जो हमने फ्राई करके निकाली थी बड़ी। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें अच्छा सा बॉयल बॉयल आ चुका है और हमारे आलू भी अच्छे से पक गए हैं और इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। और इस स्टेज पे हम डालेंगे हरा धनिया, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और हमारा निमोना बनके रेडी है। और अब हम गैस ऑफ़ कर देंगे। और चलिए अब इसको सर्व करते हैं। फ्रेंड्स, आइए इसको हम एक बाउल में सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा टेस्टी निमोना या मटर की कढ़ी बनके रेडी है। गर्मा गर्म इसको आप राइस के साथ, चपाती के साथ सर्व करिए। बहुत ही टेस्टी डिश है ये। और इस रेसिपी को बनाना बहुत ही इजी है। ये रेसिपी अच्छी लगी हो, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।